आसमां को छू कर देखा, तारों की कर ली सवारी।
Hey guys welcome and welcome back to my channel this is Reetik और आप देख रहे हैं D.U commerce. पिछली वीडियो पे आप लोगों ने कमेंट्स किए, बताया मेरे को कि MERIT BASED CUT OFF की लिस्ट भी आप डालो, अपलोड करो। तो गाइज़ ये वीडियो में अब मैं बताने वाला हूँ कि पिछले साल की MERIT BASED LIST क्या थी D.U M.COM entrance exam की। तो गाइज़ इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना और आपको पता चलेगा, बहुत ज़्यादा नॉलेजेबल होने वाली है वीडियो और आपको पता चलेगा कि आपको you know graduation में आपके कितने मिनिमम मार्क्स होने ज़रूरी हैं, परसेंटेज, ठीक है। अब इसमें हाईएस्ट तो हंड्रेड दिखा रहा है, तो हमें हाईएस्ट से अभी कोई मतलब नहीं है, हम लोवेस्ट देखेंगे कि कितना है, ठीक है। तो देखो आप लोवेस्ट अनरिजर्व कैटेगरी की है। पहले यहाँ पे पढ़ लो ये चीज़ क्या कह रहा है कि ये जो you know percentage है ये एप्लीकेंट्स ने ही डाली हुई थी वाइल रजिस्टरिंग, ठीक है। बट इस अगर आपका इस लिस्ट में भी नाम आ रहा है ना तो भी हंड्रेड परसेंट ये नहीं है कि आपका एडमिशन हो जाएगा। वो फिजिकली जब आप जाके वेरिफिकेशन करवाओगे डॉक्यूमेंट की तब जाके पता चलेगा कि कितने आपके परसेंटेज बन रहे हैं और तब जाके आपका एडमिशन होगा। तो जनरल की जो you know MERIT BASED LIST है उसमें जो फाइनल जो बिल्कुल मिनिमम मार्क्स हैं वो हैं 83%, विच मीन्स कि अगर आप बी कॉम ऑनर्स से हो ना तो आपके 85% मिनिमम होने ज़रूरी हैं, और अगर आप बी कॉम प्रोग्राम से हो तो 88% होना बहुत ज़रूरी है। सी जी पी ए की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, परसेंटेज की बात कर रहा हूँ। सी जी पी ए अगर लगा लो 8.8 है आपकी तो आपके परसेंटेज बनेंगे 83%, समझ रहे हो। तो मिनिमम कितना होना चाहिए? अगर आप बी कॉम ऑनर्स से हो तो मिनिमम 84%, और अगर आप बी कॉम प्रोग्राम से हो तो मिनिमम 89%। तो अब मैं बात करता हूँ ओबीसी की। ओबीसी को हाईएस्ट चाहिए होते हैं 85% और इसके जो लोवेस्ट हैं वो लगभग है 77%। तो अगर आप बीकॉम प्रोग्राम से हो तो आपके 83% होना बहुत ज़रूरी है, और अगर आप बीकॉम ऑनर्स से हो तो आपके 78% होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। मिनिमम 78 में आपका, अगर आप ओबीसी हो तो आपका <clears throat> हो जाएगा एडमिशन। और अगर आपको बेस्ट कॉलेज में चाहिए तो 80 अबव होना चाहिए, 83 अबव होना चाहिए अगर आप ओबीसी से हो तो, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं एससी वालों की। अगर आप एससी कैटेगरी से हो तो आप लोगों को कितने परसेंटेज चाहिए? तो अगर आप एससी कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो इसकी पिछले साल की हाईएस्ट गई थी 86%, बट हमें मिनिमम से मतलब होता है। तो इसकी जो लोवेस्ट थी पिछले साल एससी कैटेगरी की वो थी 75% लगभग, हाँ 75%। तो अगर आप बी कॉम ऑनर्स से हो तो आपके 76% होना बहुत ज़रूरी है अगर आप एससी हो तो, और अगर आप बी कॉम प्रोग्राम से हो और एससी हो तो आपके 79 या फिर 80% मिनिमम होना बहुत ज़रूरी है to take admission in DU, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ एसटी, एसटी कैटेगरी की। एसटी कैटेगरी में जो पिछले साल हाईएस्ट गई थी परसेंटेज वो थी 80%, बट हमें मिनिमम से, मिनिमम से मतलब होता है, और मिनिमम इसकी गई थी 67%, विच मीन्स कि अगर आपके 70% आ रहे हैं और अगर आप एसटी हो और अगर आप बी कॉम ऑनर्स में हो तो अब आपका एडमिशन हो जाएगा ईजिली। और अगर आप E W S, sorry, S T में हो और आप बी कॉम प्रोग्राम में हो तो आपके 75% मिनिमम होना बहुत ज़रूरी है, 74 या 75%, ठीक है, तब जाके आपका एडमिशन हो जाएगा। अब बात करते हैं ई डब्ल्यू एस कैटेगरी की। इसकी हाईएस्ट गई थी 83% और इसकी जो लोवेस्ट थी वो लगभग थी <clears throat> Seventy seven percent, seventy five percent लगा के चलो। तो अगर आप बी कॉम ऑनर्स से हो और अगर आप ई डब्ल्यू एस हो तो आपके सेवेंटी फाइव परसेंट में ईजिली एडमिशन हो जाएगा। बट इस अगर आप बी कॉम प्रोग्राम में हो तो आपको मिनिमम एट्टी परसेंट होना बहुत ज़रूरी है अगर आप ई डब्ल्यू एस से बिलोंग करते हो तो। तो गाइज़ ये थी merit based cut off list पिछले साल की। इससे आपको एडमिशन से रिलेटेड <clears throat> कि आपके अंडर graduation के अंदर कितने परसेंटेज होना ज़रूरी है मिनिमम, वो पता चल गया होगा। उस हिसाब से आप एस्टिमेट लगा सकते हो कि आपका किस कॉलेज में एडमिशन होगा और होगा भी या नहीं होगा। ठीक है गाइस, अगर ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर कर देना एंड comment कर देना। अगर कोई भी क्वेरी है तो भी comment कर देना और, और इंस्टा पे फॉलो करके आप वहाँ पे भी आप अपनी क्वेरी पूछ सकते हो और telegram channel को ज्वाइन कर लेना। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।